Hello students, again welcome to POLYTECHNIC CLASSES। मेरा नाम अंकित है। आज मैं RCC ड्राइंग का जो मॉक टेस्ट हुआ है आपका, उसका सॉल्यूशन वीडियो लेकर आया हूँ। आरसीसी में I know थोड़ा सा मैं लेट हूँ क्योंकि मेरे पास और सब्जेक्ट्स का काफ़ी लोड था, इस कारण से मैं आरसीसी से सेकेंड ईयर को फोकस नहीं कर पा रहा था। बट मैं एक चीज़ बता दूँ, जो आपको सचिन सर ने आरसीसी की थ्योरी में जितना भी क्वेश्चंस कराए हैं, <clears throat> आपके RCC ड्राइंग में लगभग वही क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। आप मेरी बात पर विश्वास करिए, आपको कुछ और नहीं मिलने वाला। कोई भी बच्चा ये कंफ्यूज ना हो कि RCC ड्राइंग में आपकी ड्राइंग आएगी। हमने फाइनल ईयर का भी स्टील का पेपर देख लिया, ड्राइंग नहीं आई है, सिर्फ क्वेश्चन ही आए हैं ऑब्जेक्टिव वाले, और वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस एक्चुअल में वही हैं जो आपके आरसीसी के थ्योरी में पूछे गए हैं। ठीक है, तो मैं भी फोकस उसी पे कर रहा हूँ जिसमें आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं। जो आपकी ड्राइंग से रिलेटेड है उसमें कुछ क्वेश्चंस जो बन सकते थे वो मैंने आपको बना के इस पेपर में डाले थे। आगे भी मैं वीडियोस अब रेगुलर दिन में एक या दो वीडियो डाल के आपको जल्दी से जल्दी अधिक से अधिक क्वेश्चंस कराने की कोशिश करूँगा। सो इसलिए अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि आपको बाकी वीडियोज़ और pdf भी ऐसे ही मिलती रहे। चलते हैं वीडियो पे या क्वेश्चंस पे। देखिए, पहला क्वेश्चन आपका है, In a singly reinforced beam, if permissible stress in concrete reaches earlier than that in steel, the beam section is called. Hindi में एक एकल प्रबलित धरन यदि स्वीकार्य प्रबलित कंक्रीट के इस्पात की तुलना में पहले पहुंचता है, ठीक है, तो धरन खंड को क्या कहते हैं? बेसिक सा क्वेश्चन है, आप लोग समझ रहे होंगे, जो नहीं समझ रहे होंगे वो समझ लें कि जैसे आपने किसी कंक्रीट बीम के ऊपर कोई लोड लगाया, ठीक है, अब वो कंक्रीट का बीम, उसमें दो दो सेक्शन होते हैं, दो सेक्शन से मतलब दो मटेरियल होते हैं। ऊपर आपका कंक्रीट इसमें पड़ा हुआ है, ठीक है, नीचे यहाँ पर आपने स्टील की बार्स लगा रखी हैं। अब इस केस में क्या होगा, जब इस पर लोड लगेगा तो ज़रूरी नहीं है दोनों अपने मैक्सिमम जो भी परमिसिबल स्ट्रेस है उस पर एक साथ पहुँचे। हो सकता है कंक्रीट पहले पहुँचे, हो सकता है स्टील पहले पहुँचे, ठीक है। हमारी प्रेफरेंस वैसे ये रहती है कि स्टील पहले पहुँचे और सेक्शन को, इस पूरे सेक्शन को पूरे सेक्शन को अंडर रीइंफोर्स रखने की कोशिश रहती है, क्योंकि स्टील सेक्शन अगर स्टील पहले पहुंचेगा तो पहले फेल स्टील होगा, ठीक है। स्टील क्योंकि इलास्टिक होता है, स्टील थोड़ा बहुत खिंच जाता है, तो इस कारण से सेक्शन एकदम से फेल नहीं होगा, थोड़ा थोड़ा करके फेल होगा और फेलियर से पहले एक इंडिकेशन देगा। इसलिए प्रेफरेंस याद रखिएगा हमेशा अंडर रीइंफोर्स्ड की रहती है। बैलेंस सेक्शन भी अटेन नहीं किया जाता अंडर रीइंफोर्स्ड। दूसरा केस है स्टील की कीमत। Steel in comparison to concrete या सीमेंट काफ़ी महंगा है, तो स्टील आप जितना कम डालोगे उतना आपका सेक्शन भी सस्ता पड़ेगा, ठीक है, तो इसलिए अंडर रीइंफोर्स सेक्शन की ज़रूरत पड़ती है। पर यहाँ कहा गया है कि permissible stress in concrete reaches earlier, मतलब कंक्रीट पे पहले पहुँच रहा है, स्टील पे बाद में पहुँच रहा है। इसका मतलब क्या है कि स्टील ज़्यादा पड़ा है अमाउंट उसमें और कंक्रीट की वैल्यू उससे कम है, ठीक है, इसलिए इस टाइप के सेक्शन को कहते हैं ओवर रीइंफोर्स सेक्शन, ठीक है, अति प्रबलित खंड, ठीक। अंडर रीइंफोर्स्ड कौन होंगे, जिसमें स्टील पर पहले पहुंचेगा और कंक्रीट पर बाद में पहुंचेगा, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, बैलेंस सेक्शन में दोनों इक्वल होता है, ठीक।
अगला क्वेश्चन है आपका, the maximum allowable percentage of tension reinforcement in RCC beam. RCC beam में तनाव प्रबलन का अधिकतम स्वीकृत कितने प्रतिशत होता है, ठीक है। इस चीज़ को याद कर लीजिएगा, जो टेंसाइल रीइंफोर्समेंट होता है वो टेंशन जोन में होता है, और टेंशन जोन में जो स्टील पड़ती है उसका मैक्सिमम परसेंटेज कितना होता है, फोर परसेंट, ठीक है। वैसे फोर परसेंट होता है, कहीं कहीं आप इसको zero point four B D B देखोगे तो कंफ्यूज ना होना, वो उन्होंने एक ही बात को जो थ्योरी में बोला उसी को न्यूमेरिकल फॉर्म में लिख दिया। चार परसेंट को चार अपॉन हंड्रेड करोगे, point zero four B into D. हाँ, एक चीज़ और इसमें डी जो है यहाँ पर ये कैपिटल डी होता है, ठीक है। जो आपका स्टील का जो सेक्शन होता है, जो आपका सेक्शन होता है, सेक्शन में दो डेप्थ होती हैं, एक डेप्थ होती है स्टील की सीजी तक और एक डेप्थ होती है पूरी टॉप से, मतलब ये वाली डी भी पूरे टॉप से। मैं थोड़ा सा क्लियर बना दूं इसको क्योंकि मुझे लग रहा है कुछ छात्रों को दिक्कत होगी इसमें। देखिए, जो आपका स्टील का सेक्शन होता है, ठीक है, उसमें जो नीचे स्टील की बार्स पड़ती हैं उसको एक एक इमेजिनरी लाइन पास करती है, इसको जो इसकी सीजी से पास करती है, यानी स्टील के सेंटर से पास करती है, ठीक है। तो इसमें दो डेप्थ होती हैं, एक होती है स्मॉल डी, ठीक, ये वाली यहाँ तक है, ठीक है, इफेक्टिव डेप्थ कहते हैं इसको, ये इसके सीजी से जाती है। और एक होती है कैपिटल डी जो बिल्कुल लोअर फाइबर से टॉप फाइबर के बीच होती है। एक चीज़ खास ध्यान रखिएगा, यहाँ तो मैंने चार दे दिया, कहीं पर बी इंटू डी करके दिया होगा तो वहाँ पर कैपिटल डी वाले को लगाना, स्मॉल डी मत लगा देना, क्योंकि पूरे क्रॉस सेक्शनल एरिया की बात होती है, उसमें ये नीचे की जो जो ये दूरी बच गई है इसको भी जोड़ लिया जाता है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर कैपिटल डी लगता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी फोर। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन हमें दिया है, when the depth of concrete beam is 750 mm, if more than this additional reinforcement rods are inserted at suitable vertical interval along both its long vertical faces, the total area of these rods should not be less than dash of the area of joist section. जब कंक्रीट धरन की गहराई साढ़े सात सौ मिलीमीटर से अधिक है तो इसकी दोनों लंबी फलकों के साथ साथ उचित उदग्र अंतराल पर अतिरिक्त प्रबलन छड़ें डाली जाती हैं। इन छड़ों का कुल क्षेत्रफल धरन खंड के क्षेत्रफल से कम नहीं होना चाहिए। देखो होता क्या है, जब आपकी बीम की डेप्थ ज़्यादा होती है, ठीक है, जब आपकी बीम ज़्यादा गहरी होती है तो जो इसके साइड वाले फेस है ना, इन पर भी आपको रीइंफोर्समेंट देनी पड़ती है। वैसे तो हम वर्टिकल रीइंफोर्समेंट छल्लों के रूप में डालते हैं, पर एक्स्ट्रा रीइंफोर्समेंट देनी पड़ती है क्योंकि उसमें ये वाले साइड्स जो हैं इन पे भी स्ट्रेस आता है। लेटरल रीइंफोर्समेंट इसलिए देनी पड़ती है कि इन पे लेटरल फोर्सेज आता है। इसको हम सरफेस रीइंफोर्समेंट या फिर फेस रीइंफोर्समेंट कहते हैं, ठीक है। तो ये वाले फेस डिफ्लेक्शन ना हो, यहाँ पे क्रैक ना पड़े क्योंकि इनका लेंथ गहराई ज़्यादा कर दी है, इसलिए अतिरिक्त प्रबलन उन लॉन्गिट्यूडनल जो हम जो हम लंबी रीइंफोर्समेंट दे रहे हैं उदग्र छल्लों के रूप में, उसके लिए देनी पड़ती है, उसकी स्पेसिंग थोड़ी सी कम करनी पड़ती है, ठीक है। पर ये ध्यान रखिएगा इसका केस तभी है जब 750 mm से ऊपर पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे में आप मिनिमम कितना दोगे reinforcement, 0.1%, option number A इसका सही आंसर है, ठीक है। 0.1% जब आपकी डेप्थ इससे ज़्यादा होगी, ठीक है, तो आप जो साइड की रीइंफोर्समेंट दोगे वो टोटल एरिया का इतना दोगे, ठीक। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, the section of reinforced concrete beam Where most distant concrete fiber in compression and tension in steel attains permissible stress simultaneously. जब प्रबलित धरन का भाग जब कंक्रीट अंतिम तंतु में संपीड़न और इस्पात में तनाव बल एक साथ उचित प्रतिबल प्राप्त करता है, क्या कहलाता है? देखिए, जब आपका सेक्शन के अंदर आपने जो भी परमिसिबल स्ट्रेस सेट कर रखा होगा, जिसके लिए आपने डिज़ाइन किया होगा, जब दोनों में एक साथ पहुंचता है, कंक्रीट में भी और स्टील में भी, ऐसे केस में आप उस सेक्शन को क्या कहते हैं? बैलेंस सेक्शन, हाँ ठीक है, उसको हम बैलेंस सेक्शन या संतुलित खंड कहते हैं। इकोनॉमिकल सेक्शन, हाँ जी, इकोनॉमिकल सेक्शन भी उसी को कहते हैं। और क्रिटिकल सेक्शन, जोखिम क्रिटिकल खंड, उसको भी उसको कहते हैं। इसका सही आंसर होगा option number D, all options are correct. ठीक है, तो इसका ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर फोर का ए बी सी तीनों करेक्ट हैं, critical section, balance section, economical section तीनों उसी को कहते हैं। और इसका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। तीनों में से कोई भी नाम आपको दे तो आप बैलेंस सेक्शन की ही बात करेंगे। ठीक है, अगला देख लेते हैं। Minimum spacing between horizontal parallel reinforcement of different sizes should not be less than. भिन्न प्रकार के क्षैतिज समांतर प्रबलन के लिए न्यूनतम पार्श्व दूरी किससे कम नहीं होनी। देखिए, जब आप कोई हॉरिजॉन्टल रीइंफोर्समेंट क्या होता है, आप जब किसी स्टील बार को, किसी बीम के क्रॉस सेक्शन को ऊपर से देखेंगे तो आपको हॉरिजॉन्टल बार इस तरीके से दिखाई देंगे। मैं टॉप व्यू की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो जब आप उसमें ऐसी बार डालते हैं जिसमें डायमीटर अलग अलग हो, एक बार मोटी हो, एक बार का डायमीटर कुछ और हो, ठीक है, जब इस तरीके का केस होगा तो दो छड़ों के बीच में जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है, जो स्पेसिंग रखते हैं, उनके बीच के अंतराल रखते हैं, वो मिनिमम स्पेसिंग हम कितनी रखेंगे? देखिए, पहला है one diameter, one diameter of thinner bar, पतली छड़ के व्यास के बराबर। दूसरा है one diameter of thicker bar, मोटी छड़ के व्यास के बराबर। तीसरा है five millimetre more than nominal dia of coarse aggregate, मोटे मिलावे के नामन, या बी और सी में से जो भी अधिक हो। मेरी इस बात को ध्यान रखिएगा, इस केस में आपको दोनों ही लेने पड़ेंगे, बी और सी, ठीक है। यहाँ पर हम कंपेयर करते हैं, कंपेयर कैसे करते हैं कि जो आपका बी है, आपकी पहले जो मोटी छड़ है, ठीक है, आपने उसका जो भी व्यास है उसके बराबर की स्पेसिंग रख ली, ठीक है। उसके बाद आपने दूसरी चीज़ चेक की कि जो आपका जो मोटा मिलावा है उस मोटे मिलावे में पाँच एम एम की और आप डिस्टेंस जोड़ दो, दूरी जोड़ दो, ठीक है। उसके बाद जो आपका डायमेंशन जो भी एक्स वाई जेड आई, फिर उन दोनों में कंपेयर करते हैं, उन दोनों में जो भी अधिक होता है आप उसको उन स्टील बार्स के बीच का स्पेसिंग बनाते हैं, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन होगा बी एंड सी दोनों करेक्ट, और अगर कोई एक पूछे तो बी और ए, बी और सी दोनों सही है, आप जो है वो लगा दें, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको दिया, minimum thickness of cover at the end of reinforcing bar should not be less than twice the diameter of the subject to a minimum of, ठीक है। प्रतिबल छड़ के अंतराल पर आवरण के लिए न्यूनतम मोटाई छड़ की व्यास के दुगने से कम नहीं होनी चाहिए, जो कि न्यूनतम हो। अब इस सवाल को समझना, और कुछ क्वेश्चन इस तरीके के घुमाने वाले आएंगे ज़रूर, क्योंकि ड्राइंग में सीधे सीधे क्वेश्चंस पूछने के लिए इतने चैप्टर आपके हैं नहीं, ठीक है, तो वो देगा कुछ इस तरीके से दाएं बाएं के। अब इस सवाल को ध्यान से समझना, जो आपके स्टील की बार होती है उसका एंड रीइंफोर्समेंट क्या होता है कि वो कितनी दूरी तक कंक्रीट के अंदर दबा हुआ है, ठीक है, उसका एंड दिखना नहीं चाहिए, ठीक है। तो वो मिनिमम कितना आप उसको आवरण दोगे, मिनिमम कितना कवर दोगे, यहाँ इसकी बात कर रहा है, ठीक है। तो इसमें पहला कंडीशन इसने क्वेश्चन में ही दे दी है, छड़ की व्यास के दोगुने से कम नहीं होना चाहिए। मतलब जो भी डाया ऑफ बार होगी उतना तो मिनिमम आप यहाँ पर कवर दोगे ही दोगे, वो तो पहली कंडीशन है। दूसरा, अगर कवर मान लीजिए आपका कम आ रहा है, ठीक है, तब भी आपको मिनिमम स्पेसिंग कितनी देनी पड़ेगी, मिनिमम स्पेसिंग पच्चीस एम एम। मतलब कुल मिला के आसान भाषा में समझिए, अगर आपका डाया से की वजह से अगर आपका 25 एम एम से कम आ रहा है, ठीक है, तो भी आप 25 एम एम दोगे ही दोगे, और अगर 25 से अधिक आ रहा है तो जो भी आपका डाया के हिसाब से डायमेंशन आ रही है वो दोगे, ठीक है। तो मिनिमम 25 और उससे ऊपर जो भी देना है, ठीक। कभी कोई मिनिमम पूछे तो सीधे आंख बंद करके 25 लगा दो, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको दिया है, the ratio of breadth to effective depth of beam is kept. Beam की चौड़ाई और प्रभावी गहराई का अनुपात सामान्यतः रखा जाता है। अब बीम की डेप्थ और ब्रेड्थ दिया है, सॉरी चौड़ाई दिया है पहले, बीम की चौड़ाई और इफेक्टिव डेप्थ का जो रेशियो है वो कितना रखा जाता है, ठीक है। अब आप देखो बताए, एक थंब रूल होता है, ठीक है। आप जब डिज़ाइन करते थे बीम का आरसीसी में तो डिज़ाइनिंग कैसे करते थे, डिज़ाइनिंग के लिए आपको पहले चौड़ाई नापनी, बीम की डेप्थ लेनी पड़ती थी, फिर उस डेप्थ के रिस्पेक्ट में आप उसकी कोई चौड़ाई मान लेते थे। डिज़ाइन करने के बाद पता चलता था कि वो सेक्शन सफिशियंट है या नहीं, वो बात की बात है। तो जो आप इनिशियली जो आप थंब रूल से बनाते थे, जो आप डायमेंशन मानते थे, वो क्या मानते थे, वो मानते थे पॉइंट फाइव, मतलब जो आपका चौड़ाई है और जो आपकी इफेक्टिव डेप्थ है इसका रेशियो पॉइंट फाइव होना चाहिए, ठीक है। मतलब ये चौड़ाई जो गहराई है, गहराई से जो आपका चौड़ाई है वो आधी होनी चाहिए, ठीक है, या चौड़ाई की गहराई दुगनी होनी चाहिए, ठीक है। अगला question, compressive stress diagram of beam is, धरन में संपीड़न प्रतिबल आरेख होता है। आपने कंप्रेसिव डायग्राम देखा होगा, जो आपका स्ट्रेस डायग्राम होता है, स्ट्रेस डायग्राम कैसे होता है, यहाँ से स्ट्रेट आता है, ठीक है। तो आप देखोगे कंप्रेसिव स्ट्रेस डायग्राम पूछ रहा है, ठीक है। कंप्रेसिव स्ट्रेस मतलब होगा कंप्रेशन जोन जहाँ पर है, ठीक, कंप्रेशन जोन आपका टॉप फाइबर में होता है, तो वहाँ पर क्या बनता है, ट्राइंगल, लाइन सर्कल रेक्टेंगल नहीं बनता, लाइन आपका बनता है स्टील वाले केस में। जहाँ पर स्टील आती है वहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन बनती है, क्योंकि यहाँ पर फोर्सेज जो टेंसाइल जोन में है वो ट्रांसफर होते हैं, तो ऐसा नहीं कि ट्रायंगुलर ट्रांसफर, हम ये मान के चलते हैं, एजम्पशन है कि जो टेंसाइल टेंसाइल फोर्सेज हैं वो स्टील द्वारा ही लिए जाएंगे, कंक्रीट द्वारा नहीं लिए जाएंगे, ठीक है, इसलिए वहाँ पर स्ट्रेट लाइन बनती है। और इसका सही आंसर होगा ट्रायंगल। अगर टेंसाइल होता तब उस केस में आप लाइन लगा सकते थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमें दिया है, the minimum shear stress Q max in a rectangular beam is, आयताकार बीम में अधिकतम कर्तन प्रतिबल क्यू मैक्स होता है, ठीक है। जो आयताकार या रेक्टेंगुलर बीम होती है उसमें मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस कितना लेते हैं, इसके लिए आपको फॉर्मूला भी आपने पढ़ा होगा। तो मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस लेते हैं 1.5 टाइम्स द एवरेज, ठीक है। मतलब जो आपका जो शेयर फोर्स आ रहा है, एवरेज शेयर फोर्स आ रहा है, उसका डेढ़ गुना। जो आप अधिकतम शेयर फोर्स मानेंगे वो एवरेज शेयर फोर्स का डेढ़ गुना, उसे क्यू मैक्स कहते हैं। वैसे क्यू से शेयर स्ट्रेस को डिनोट करते हैं, ठीक है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर टेन में हमें दिया है in a singly reinforced beam the effective depth is measured from its compression edge to. एक एकल प्रबलित कंक्रीट धरन में प्रभावी गहराई को इसके संपीड़न छोर से मापा जाता है, कहाँ तक? देखो आप जो इफेक्टिव डेप्थ था पीछे मैंने कैपिटल डी और स्मॉल डी बताया था, तो आप मापते हो वो कहाँ से, ऊपर वाले से नीचे वाले की सीजी तक, ठीक है। क्वेश्चन में आपको दिया एकल प्रबलित कंक्रीट धरन में प्रभावी गहराई को उसके संपीड़न छोर से मापा जाता है। अब एकल प्रबलित की बात हुई है तो जो टॉप फाइबर है, ठीक है, वहाँ से आप कहाँ तक नापोगे, जो टेंसाइल रीइंफोर्समेंट है उसकी सीजी तक, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा option number B, axis of tensile reinforcement, तनन प्रबलन की अक्ष तक। न्यूट्रल एक्सिस तक नहीं नाप सकते, तनन किनारा यहाँ तक तो बिल्कुल नहीं नापेंगे, और लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस तो कोई मतलब नहीं है यहाँ पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है hot rolled bars are considered as, गर्म बेलित इस्पात को माना जाता है। हॉट रोल्ड बार्स को क्या माना जाता है? देखिए H Y S D bars की दो कैटेगरी होती हैं, हॉट रोल्ड और कोल्ड रोल्ड, ठीक है। तो दोनों ही केस एच वाई एस डी के ही होते हैं। तो hot rolled bars H Y S D सही है, माइल्ड स्टील हॉट रोल्ड नहीं होती। सी टी डी जो मैं बोला ना कोल्ड ट्विस्टेड बार, वो हॉट रोल्ड और कोल्ड ट्विस्टेड दोनों ही H Y S D bars होती हैं। हॉट रोल्ड सी टी डी नहीं हो सकती, हॉट रोल्ड H Y S D होती है, और ऑल ऑफ द अबव हो नहीं सकता, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा option number A, H Y S D bar, high yield strong, high yield strength deformed bars, ठीक है। सी टी डी को कहते हैं कोल्ड ट्विस्टेड बार्स, ठीक है। इनको गर्म करके नहीं मोड़ा जाता, इनको सीधे ही मोड़ दिया जाता है, ठीक है, कोल्ड ट्विस्टेड बार्स, ठीक। अगला अगला आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, twisted deformed bars have higher yield strength than plain bar. ऐंठी हुई विकृत छड़ों में सादी मृदु इस्पात की छड़ों की तुलना में अधिक उपजता है, ठीक। अब जो यील्ड स्ट्रेस या फिर जो पराभव प्रतिबल है, ठीक है, ट्विस्टेड बार जो होती है, जो ऐंठी हुई रहती है, हम ये स्प्रिंग जैसा कुछ बन गया है, ट्विस्टेड बार्स क्या होती हैं, आपने एक नॉर्मल बार को ऐंठ दिया, ठीक है, तो उसकी जो सरफेस होगी उस पर कुछ कॉरुगेशंस आ जाएंगी, उभार से आ जाएंगे, ठीक है, उसी को कहते हैं कोल्ड ट्विस्टेड बार्स। तो जो ट्विस्टेड बार्स होती हैं, अगर आप एक नॉर्मल प्लेन बार लें तो उसकी तुलना में कितने प्रतिशत अधिक पराभव प्रतिबल वो जनरेट करेगी जो ट्विस्टेड बार होगी, ठीक है। तो इसका सही आंसर होता है फिफ्टी परसेंट, ठीक, मतलब फिफ्टी परसेंट अधिक पराभव प्रतिबल होगा कोल्ड ट्विस्टेड बार्स का in comparison to plain bar, ठीक है। अगला आपको दिया है what is the maximum angle of hook provided in the mild steel for anchorage of steel. अब ध्यान रखिएगा माइल्ड स्टील और जो आपका एच वाई एस डी बार्स का हुक होता है, दोनों में बेसिक अंतर होता है कि जो आपका जो H Y S D bars होती हैं उसमें कार्बन की परसेंटेज ज़्यादा होती है, इस कारण से वो हार्ड होता है, वो फ्लेक्सिबल नहीं होता, वो टूट जाएगा अगर आप उसको ज़्यादा मोड़ने की कोशिश करेंगे फट जाएगा, वो वहीं जॉइंट पर से टूट जाएगा वो, ठीक है। तो उसको नाइन्टी डिग्री से ज़्यादा नहीं मोड़ते। इस क्वेश्चन में बात की है इसने मृदु इस्पात की, ठीक है, यानी माइल्ड स्टील की। तो माइल्ड स्टील में जो हुक दिया जाता है उसका अधिकतम कोण कितना होता है, पैंतालीस डिग्री, नब्बे डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री। देखिए जो अधिकतम आप बेंड देते हैं वो एक सौ अस्सी डिग्री का देते हैं इस तरीके से, ठीक है। इसको यू बेंड भी कहते हैं कहीं कहीं, तो यू बेंड मान लो, कुछ भी मान लो, ये ये वाला जो कोण है सबसे अधिकतम ये दिया जाता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन हमें दिया है H Y S D bars have maximum degree of bend, उच्च पराभव इस्पात में अधिकतम कितने डिग्री का मोड़ दिया जाता है? मैंने पीछे बताया था अधिकतम 90 डिग्री, ठीक है, 45 डिग्री का दिया जाता है, अधिकतम 90 डिग्री का दिया जाता है। वैसे 60, 45, 90 तक ही रहता है, इसमें 90 डिग्री ज़्यादा बेंड हम नहीं देते H Y S D bars के केस में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 हमें दिया है what is the maximum anchorage length of H Y S D bar. उच्च पराभव प्रतिबल छड़ों की अधिकतम स्थिरण लंबाई कितनी? देखिए एंकरेज लेंथ क्या होती है, जब आप किसी स्टील बार को किसी कंक्रीट के अंदर डालते हो तो कंक्रीट के अंदर उसका इतनी लेंथ दबी होनी चाहिए कि वो सरफेस फ्रिक्शन के कारण उसके अंदर पकड़ी रहे। अब आप जरा सा एरिया दबा दोगे तो वो नहीं निकलेगी। आप एक सिंपल सा एग्जांपल लो, आपके पैर में कांटा घुस जाता है, अगर उस कांटे का ज़रा सा एरिया दिख रहा हो, आप उसको पकड़ने की बहुत कोशिश करो, पकड़ में नहीं आता। क्यों? क्योंकि वो ज़रा सा हिस्से से आप उसको पकड़ नहीं पाओगे। पकड़ने का क्या मतलब है, आप उस पर इतना एरिया उसका पकड़ सको कि जिस फोर्स से वो अंदर लगा है उससे ज़्यादा फोर्स से आप उसको पीछे खींच सको। तो खींचने के लिए सरफेस फ्रिक्शन बनना चाहिए, सरफेस फ्रिक्शन बनेगा नहीं तो वो बाहर निकलेगा नहीं। वही चीज़ यहाँ पर है, अगर आपने पूरी तरह से अंदर बार को नहीं दबाया वो लोड पड़ते बाहर निकल आएगी। तो इसलिए मिनिमम कितना एरिया एंकरेज लेंथ का उसके अंदर होना चाहिए, ठीक है। एक 45 डिग्री के बेंड पर हम लोग 4D मानते हैं, ठीक। और जो आपकी H Y S D bars होती है, एच वाई एस डी के बार्स के केस में आप 90 डिग्री ही मोड़ते हैं, ठीक है, इससे ज़्यादा आप नहीं मोड़ते। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 8D, ठीक है। H Y S D bars के केस में 8D, और जो आपका पीछे वाले केस होता है 16D तक जाता है, ठीक। अगला, मानक हुक किसे कहते हैं, स्टैंडर्ड हुक किसे कहते हैं, ठीक है। ये बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है और ये कॉम्पिटिशन में बहुत पूछा जाता है। मानक हुक आपका यू बेंड होता है, ठीक है, यू बेंड 180 डिग्री बेंड, इसको मानक हुक कहते हैं या यू बेंड कहते हैं, ठीक है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अगला देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 हमें दिया है what is the maximum number of overlap in a joint. छड़ों के चढ़ाव जोड़ में अधिकतम संख्या क्या होती है, ठीक है। अब आप एक बात समझना, जब आपने कोई स्टील की बार किसी आ, किसी कंक्रीट बीम के अंदर डाली, ठीक है, अब बार की लेंथ बहुत ज़्यादा नहीं होती है, तो एक लेंथ के बाद जब बार हमें नहीं मिलती तो हम उसके आगे फिर उसमें दूसरी बार को जोड़ते हैं, ठीक है। अब जोड़ने के लिए आप वेल्डिंग का यूज़ कर सकते हो, लैब का यूज़ कर सकते हो, वो बहुत सारे तरीके हैं। आजकल वेल्डिंग का यूज़ ज़्यादा हो रहा है और H Y S D bars के केस में वेल्डिंग ही करते हैं। तो minimum number of maximum number of overlap, अब ओवरलैप से एक दिक्कत है, जितने ज़्यादा जॉइंट्स होंगे आपका जो पूरा स्ट्रक्चर है उतना ज़्यादा वीक माना जाता है। जॉइंट्स को हम सबसे वीकनेस वीकेस्ट पॉइंट मानते हैं, ठीक है। तो छड़ों के जोड़ में अधिकतम संख्या क्या होगी? पहली बात तो टोटल क्रॉस सेक्शनल एरिया का 50% से ज़्यादा हम लोग कभी भी जॉइंट देते नहीं हैं, ठीक है। मतलब टोटल जितनी भी बार्स उसमें लगी हैं, ठीक है, उससे उसके 50% से ज़्यादा हम जॉइंट देंगे नहीं। और कोशिश ये करेंगे सारे जॉइंट्स कंसेंट्रिक ना हो, मतलब ऐसे समझिए कि जॉइंट्स एक लाइन में ना आए, ठीक है। जैसे एक जॉइंट यहाँ पर आ गया किसी में, ठीक है, तो इसका दूसरा जॉइंट कोशिश करें आगे आए, तीसरा जॉइंट इधर कहीं आए, सब एक लाइन में ना आए, वरना वहीं से वो फेल हो जाएगा स्ट्रक्चर, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमें दिया है।
Bars having dia more than, अब यहाँ पर ऑप्शन भरना है आपको, वेल्डिंग जॉइंट इज प्रेफर्ड, इससे अधिक व्यास की छड़ों के लिए वेल्डिंग द्वारा जोड़ा जाता है। अब किस किन बार्स को अधिक जोड़ा जाता है, ध्यान रखिएगा इसका वैल्यू एकदम, ये आया हुआ क्वेश्चन है पहले भी कंपटीशन में। 36 mm से अधिक डाया की बार्स को वेल्डिंग द्वारा ही जोड़ा जाता है, उसमें आप कभी भी ओवरलैप करके तार से उसको नहीं बांधते, ठीक है। इसका सही आंसर है 36 mm, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 हमें दिया है, किसी संरचना में इस्पात की अनुमानित मात्रा की गणना छड़ों का सही स्थान निर्धारण करने के लिए तैयार किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ में इंग्लिश छूट गई इसमें, देखिए जैसे आपको कोई स्ट्रक्चर बनाना है, ठीक है। अब उस स्ट्रक्चर में आपको निकालना है कि स्टील कितनी पड़ेगी, उसका अप्रोक्सीमेट वैल्यू, वैसे तो वेट निकालते हैं इसमें, पर उसके अलावा स्टील कितनी पड़ेगी उसकी वैल्यू, इसके अलावा स्टील का प्लेसमेंट कहाँ होगा, मतलब किसी स्ट्रक्चर में स्टील किस किस जगह पड़ेगा, कितनी कितनी दूरी पे पड़ेगा, उसकी स्पेसिंग, साइज, डायमीटर, कहाँ कहाँ बेंड लगेंगे, कितने बेंड लगेंगे, कौन सी बार से बांधा जाएगा, तो ये सारी चीज़ें उसमें पहले से जो डिसाइड की जाती हैं उसके लिए क्या चीज़, क्या कौन सा मेथड हम यूज़ करते हैं, ये है इसका मतलब। इसका मतलब एस्टिमेशन नहीं, एस्टिमेशन इसमें नहीं होता, प्राकलन एक ही चीज़ है। इसके अलावा बार बेंडिंग शेड्यूल, याद रखिएगा इसका आंसर होता है bar bending schedule. Bar bending schedule के द्वारा आप स्टील की अनुमानित मात्रा की गणना और किस जगह उनकी प्लेसिंग है, ये सब चीज़ें डिसाइड करते हैं, ठीक है। और ये काम होता है जेई का, ठीक। अगला, reinforced concrete beams having steel in compression and tension zone are called. ऐसे प्रबलित कंक्रीट धरन जिनमें तनन और संपीड़न दोनों क्षेत्रों में प्रबलन डाला जाता है। देखिए सिंगल में डालते हैं सिंगल, दोनों तरफ डाला डबल, सिंपल। अगला, Equivalent area of concrete for double reinforced concrete is, प्रबलित कंक्रीट के लिए समतुल्य क्षेत्रफल। देखो समतुल्य क्षेत्रफल क्या होता है ना, जब आपका ये दोनों मटेरियल अलग है, स्टील अलग मटेरियल है, कंक्रीट अलग मटेरियल है। अब अगर कंक्रीट जिस लोड, जिस स्ट्रेस के अंडर काम कर रही है तो उसको बियर करने के लिए क्रॉस सेक्शनल एरिया भी अलग है, और टेंशन में स्टील जहाँ काम कर रही है क्रॉस सेक्शनल एरिया अलग है। तो हमने क्या किया, इनको एक समतुल्य मतलब इक्विवेलेंट एरिया में ट्रांसफर कर लिया कि सेम लेवल ऑफ स्ट्रेस अगर कंक्रीट पर भी पड़ेगा स्टील के बराबर तो उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या होगा, तो वही क्रॉस सेक्शनल एरिया निकालने का ये फॉर्मूला है और कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। तो इसका सही फॉर्मूला होता है one point five M minus one into A S C. M या मॉड्यूलर रेशियो होता है और A S C area of steel in compression, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दोहरे प्रबलित धरन में संपीड़न इस्पात में अनुमान्य प्रतिबल होता है। In a doubly reinforced beam the allowable stress in compression steel is, जो डबल रीइंफोर्स्ड बीम होती है उसमें जो कंप्रेशन स्टील होता है उसका अलाउेबल जो अनुमन्य प्रतिबल है कितना वो बियर करेगा, ठीक है। तो इसका सही वैल्यू होती है तनन इस्पात में अनुमन्य प्रतिबल से कम। अब मेरी बात फिर ध्यान रखिएगा, तनन से कम इसलिए है कंप्रेशन स्टील ताकि आपकी बीम अंडर रीइंफोर्स्ड रहे। अगर आप इसको कर दोगे तो ओवर रीइंफोर्स हो जाएगी। फिर वही बात है कि कंक्रीट फेलियर से पहले कभी भी कोई सिंबल नहीं देता। कंक्रीट में ज़रा सा भी अगर बेंडिंग आया और कंक्रीट में अगर क्रैक पड़ा तो कंक्रीट सडन फेलियर में जाएगा, ठीक है। इसलिए उसको ओवर रीइंफोर्स नहीं जाने देते, इसीलिए हम लोग इसमें तनन प्रतिबल के अनुमन्य प्रतिबल से कम रखते हैं ताकि कंप्रेशन वाला पहले फेलियर के सिंबल दिखाने लगे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, दोहरे प्रबलित कंक्रीट की उत्तोलक भुजा होती है, lever arm of doubly reinforced concrete beam. अब लीवर आर्म आप लोगों को पता है कंप्रेशन के सीजी से टेंशन के सीजी के बीच की वर्टिकल डिस्टेंस को लीवर आर्म कहते हैं, ठीक है। सीजी मतलब गुरुत्व केंद्र। तो संपीड़न क्षेत्र के ऊपरी अक्ष से गुरुत्व क्षेत्र के सॉरी तनन क्षेत्र के गुरुत्व केंद्र तक नहीं, ऊपरी अक्ष से कोई मतलब नहीं होता, संपीड़न क्षेत्र के गुरुत्व केंद्र से तनन क्षेत्र के गुरुत्व केंद्र तक, ये इसका सही आंसर है option number B. Option number C भी गलत है क्योंकि इसमें संपीड़न क्षेत्र के ऊपरी अक्ष से तनन क्षेत्र के निचले अक्ष तक बोला है, जो कि गलत है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Deep beams are designed for, deep गहरे बीम का अभिकल्पन क्यों करते हैं? बेंडिंग और शेयर दोनों के लिए, दोनों बेंडिंग के लिए, शेयर के लिए, या ऑल आर करेक्ट। देखिए इसका ध्यान रखिएगा, जब आप डीप बीम बनाते हो तो आप सिर्फ बेंडिंग के लिए डिज़ाइन करते हो, ठीक है, क्योंकि डीप बीम का रचना ही क्यों पड़ी, अगर हमारे बेंडिंग मोमेंट बहुत ज़्यादा आ रहा है तो हम कैसे कम करते हैं बेंडिंग को, बीम की डेप्थ को बढ़ा के, तभी हम बेंडिंग को घटाते हैं। अगर आप डीप बीम बना दे रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है आपके ऊपर आने वाला बेंडिंग मोमेंट, बीम के ऊपर आने वाला लोड जिसके कारण जो मोमेंट जनरेट हो रहा है वो इतना ज़्यादा है कि आपको बीम की डेप्थ बढ़ानी पड़ गई कि वो डीप बीम की कैटेगरी में चली गई। तो क्यों बना रहे हो आप डीप बीम? बेंडिंग के लिए, ठीक है। अगला, विक्षेप में सुरक्षित रहने के लिए प्रासधरण की प्रभावी पाट व गहराई का अनुपात होता है। Ratio of the effective span to the depth of cantilever beam to be safe in deflection. देखो कैंटिलीवर बीम के केस में जो डिफ्लेक्शन होता है उसका जो रेशियो होता है प्रभावी, जो प्रभावी पार्ट और डेप्थ ऑफ बीम, ठीक है, यानी कि स्पैन और जो डेप्थ ऑफ बीम होगा, ठीक है, तो जो डिफ्लेक्शन है उसमें सेफ रहने के लिए इनका जो रेशियो है इन दोनों का, स्पैन और डेप्थ का, वो हम रखते हैं सात से कम, ठीक है, इससे कम रखते हैं ताकि वो बीम आपका डिफ्लेक्शन में फेल ना हो जाए, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये थे वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मुझे लगे आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं, और आगे भी मैं डालता रहूँगा इसके वीडियोस अभी जल्दी जल्दी में, ताकि आप लोग अधिक से अधिक इसको देख पाओ, ठीक है। और कोई भी कंफ्यूजन ना लेना कि ड्राइंग में आपकी ड्राइंग से बनाने से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे, बेटा नहीं आ सकते ड्राइंग से रिलेटेड क्वेश्चंस, कोई ड्राइंग बनवा के नहीं देख सकता Online exam में आपको, ठीक है। जो सिंपली आपके आरसीसी के थ्योरी में पूछे जाएंगे वही यहाँ पूछे जाएंगे, दोनों में लगभग सारे क्वेश्चन आपको सेम ही कॉन्सेप्ट के मिलने वाले हैं, ठीक है। तो आप इनको पढ़िए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए। आप लोग वीडियो देख लेते हैं, हमें पता ही नहीं चलता आपको वीडियो पसंद आया नहीं आया, तो जो भी आपको अच्छा लगे, आपको लाइक लगे लाइक करिए, डिसलाइक करिए, अदरवाइज़ हमें रिस्पॉन्स मिले ताकि हम आगे वाले वीडियोज़ के लिए बनाने के लिए मोटिवेटेड रहें और हम जल्दी से आपका जो भी कॉन्सेप्ट हम आपको दे सकते हैं वो हम करवाएँ आपका, ठीक है। Thank you.